जितने भी लगते घर है ना साथ के नदी के तो उनको खत्रा हो चुक है और काफी घर तो बह भी चुक है अलब कुलू मनाली से उत्वे इसलाब आ रहा है और आपने देखा होगा कि यहां पर भी जो पुल है यह पुराना पुल था पंजवक्तर महादेव जी के नाम जिसको चाना जाता था तो इस पुल को भी प्रॉपरली अब टोटली जिसको बोलते हैं कि बंद हो चुका है अभी दिक्कत ही आ रही है कि जितने भी साथ लगते घर जैसे कि वह आप घर देख रहे हैं उस तरह के जो प्रशाशन की तरफ से हमें यह हल्प मिल रही है कि जितने भी जो पुलिस महकमा है एंडी आरेफ की टीम्स है मनाली से लेकर के मंडी तक सब को सुविदा दी जा रही है जैसे जिसका कोई घर बह गया है तो उनको जो गुर्द्वारा प्रशाशन मंडी का उनकी तरफ से ल इमेल ऐडी सब कुछ मेंशन किया है तो वहां पर जो हम सुविधा ले पा रहे हैं हमारा घर तो खोड़ा उपर की साइड़ा बट जिनका घर ऐसे इस वाले एरिया में था ना उनको बहुत दिक्कत है अब आप जिसके सकते हैं यहां पर भी काफी तंगे तूट चुके हैं लेकिन सकता नहीं ब attorneys को बारिशहार पानी को झोहां तो सकता लेकिन नुक्षा ने सकता लेकिन इस वार चण बहुत ज्याद हुआ है पले नुक्सान लेकिन उसक्तर नुक्सान नहीं त।ूट गूझ कर नहीं जो दिसक्तें जो पुरत अभागवार ए बटे लगाय थे यह पूरे बै गई यहां पर और हनुमान मंदिर को नुक्सान हुआ पार्किंग को नुक्सान हुआ और सामने वाले शम्शान काटा है वहां पर बहुत नुक्सान हुआ है हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकोन को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी तरह के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टेग्राम पेज हिमाचल.केश्री